आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि how many moles of acetic anhydride is required to react completely with one mole of sucrose. ठीक है, वन मोल ऑफ sucrose के साथ रिएक्ट करने के लिए कितने मोल्स acetic anhydride के चाहिए होंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो sucrose है उसका क्या स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, तो जो sucrose होता है बेसिकली एक कॉमन शुगर है, ये एक डाइसेक्राइड होती है जो हमारी दो मोनोसेक्राइड से बना होता है। किससे? एक आपका क्या होता है ग्लूकोज और दूसरा आपका क्या होता है फ्रक्टोज। दूसरा हमारा क्या होता है फ्रक्टोज होता है। ठीक है, अब अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखें तो कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होता है आपका। sucrose का जो स्ट्रक्चर होगा वो आपका कुछ इस तरीके से, ये तो एक तो हमारी क्या होती है यहाँ पे इस तरीके से सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है, यहाँ पे C H two O H होता है, देन यहाँ पे मेरे पास O H above the plane में एच, यहाँ पे एच है, ये आपका ओ एच हो गया, ये आपका एच हो गया, फिर से यहाँ पे ओ एच हो गया, यहाँ पे एच हो गया, एंड यहाँ पे इस तरीके से हमारी लिंकेज होती है, ये मेरा ओ, ये कुछ इस तरीके से ये हो गया। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास C H two O H होता है, देन यहाँ पे आपके पास एच और ऊपर आपका ओ एच होगा, यहाँ पे नीचे ओ एच, यहाँ पे एच और यहाँ पे C H two O H. ठीक है, ये होता है मेरा sucrose का स्ट्रक्चर। ये किसका स्ट्रक्चर है आपका sucrose का। अब यहाँ पे ये एक मोल है तो इसको कितने acetic anhydride चाहिए होंगे, कितने ए सी टू ओ चाहिए होगा। बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पे जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं, यहाँ पे किसके साथ, ये ए सी टू यानी acetic anhydride के साथ कराते हैं, ये हमारा क्या होता है C H three C double bond O, ये आपका ओ, यहाँ पे C double bond O and C H three इस तरीके से। ठीक है, तो हमारा क्या होता है कि जहाँ जहाँ पे आपका ये ओ एच है इस तरीके से, ये आपका ओ हो गया ना, यहाँ पे ये वाली लिंकेज होती है, देन यहाँ हमारा ऑक्सीजन है, ये कुछ इस तरीके से हो गया, यहाँ पे मेरा C H two O A C हो जाता है। सिमिलरली ये आपका एच है, यहाँ पे आपका ओ ए सी हो जाएगा, यहाँ पे आपका ओ ए सी हो जाता है एच, एंड यहाँ पे मेरा C H two O A C हो जाएगा, एंड सिमिलरली यहाँ पे आपका ओ ए सी, यहाँ पे एच, ऐसे ही यहाँ पे ओ ए सी, यहाँ पे एच, सिमिलरली यहाँ पे ओ ए सी, यहाँ पे एच, और ये आपका C H two O A C, ठीक है, और ये आपका एच। तो क्या होता है कि जहाँ जहाँ पर भी आपका ओ एच होता है वो आपका इस तरीके से ओ ए सी में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, ये आपका एसिटाइल ग्रुप वहाँ पे लग जाता है। तो जितने आपके ओ एच ग्रुप होंगे उतना ही, तो कितने ओ एच ग्रुप है आपका वन टू थ्री फोर, ये आपका फाइव, यहाँ पे आपका सिक्स सेवन एट। और हम यहाँ पे अगर देखें तो हमारा एट जगह पे एट ही पोजीशंस पे आया, थ्री फोर, ये आपका फाइव सिक्स सेवन एट, यानी कि इसके कितने मोल लगेंगे हमें, इसके यहाँ पे हमें आठ मोल लगेंगे, ठीक है। इसके आठ मोल रिएक्ट करेंगे तो कितने मोल चाहिए होते हैं हमें, आठ मोल चाहिए होते हैं। ये डिपेंड करता है हमारा नंबर ऑफ OH ग्रुप पे, जितने आपके OH ग्रुप होते हैं उतना ही हमारे acetic anhydride यहाँ पे लगेगा, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।